नमस्कार मैं हूँ नाजया और आप देख रहे हैं Capital TV पॉन केस में पिता राज कुंद्रा के एरस्ट होने के बाद पहली बार शिल्पा सिट्टी के बेटे वियान ने इंस्टाग्राम पर कुछ तस्वीरे शेयर की यह वो हैप्पी तस्वीरे हैं जिनमें शिल्पा सिट्टी अपने बेटे वियान को गले लगाती और चूमती दिख रही है और इस वक्त उनका बच्चा इन पलो को काफ़ी मिस कर रहा है आपको इस रिपोर्ट में दिखा रहे हैं यूतो वियान के इंस्टाग्राम पोश्ट पर लिखा कुछ भी नहीं गया है लेकिन जो तस्वीरे हैं वो अपने आप में काफी कुछ कह रही है इस पोस्ट में शिल्पा सिट्टी के साथ वियान की तीन तस्वीरे हैं जो उनके खुशनुमा पलो की है मा और बेटे के चेहरे पर वो मुस्कुराहट नजर आ रही है जिसे शायद इस वक्त वे सबसे ज़ादा मिस कर रहे होंगे बता दे कि वियान का ये इंस्टाग्राम अकाउंट करीब 5 साल पहले साल 2017 में बना था इस अकाउंट पर वियान के पापा राजकुंद्रा और मा शिल्पा शेटी के साथ कई खुबसूरत पलो की तस्वीरे मौजूद है वियान के इस अकाउंट पर 24 दसमलव 5000 फॉल्वर है पिछले दिनों शिल्पा शेटी ने सोशल मीडिया पर अपना स्टेट्मेंट जारी किया था जिसमें उन्होंने लोगों से अपने बच्चे की खातिर उनकी नीच्टा का सम्मान करने की अपेल की थी शिल्पा ने मीडिया ट्राइल के खिलाफ अपनी बाते रखते हुए कहा था बीते कुछ दिन हर तरह से मेरे लिए बेहद चालेंजिंग रहे हैं बहुत सारे आरोप लगाए जा रहे हैं बहुत सारी अफवाहें फैली हुई हैं मीडिया और कुछ लोगों ने मुझ पर धेरो आवनचीत आरोप लगाए हैं मुझ पर ही नहीं मेरे परिवार पर भी कई सवाल खड़े किये गये और ट्रोल किया गया लेकिन मेरा स्टैंड साफ है मैंने इस मामले में ना तो अब तक कुछ कहा है और ना आगे कहूंगी मैं आगे भी इस मामले में चुप्पी साधे रखूंगी क्योंकि ये मामला फिलहाल कोट में है और इसलिए मेरी तरफ से जूटे बयान कोट करना बंद करें शिर्पा ने अपने स्टेट्मेंट में ये भी लिखा था कि मैं बस यही कहूंगी कि अभी जाच परताल चल रही है मुझे मुंबई पुलिस और देश के कानून वैवस्ता में पूरा विश्वास है एक परिवार के रूप में हम सारे उपलब्द कानूनी उपायों का सहारा ले रहे हैं लेकिन तब तक मैं आप सभी से पूरी विनर्मता से विंती करती हूँ खास कर एक मा के तौर पर कि मेरे बच्चे की खातिर हमारी प्रिविसी का रिस्पेक्ट करें वेरिफाई किये बगएर किसी भी जानकारी पर कुछ भी कमेंट करने से बचे शिल्पा और राज कुन्रा के बेटे वियान का ये पोस्ट सचमुष में बहुत भावुक कर देने वाला है इस उमर में किसी भी बच्चे का अपने पिता से दूर होना जिन्दगी का सबसे मुश्किल पल ही हो सकता है फिल्हाल के लिए बस इतना ही देखते रहें कापिटल टेवी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अक नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुणने के लिए शुक्रिया